तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jharkhand Jobs channel में। तो बने रहिए आप हमारे साथ, Subscribe कीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है, महाभारत में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है सी नंबर, यानी कि पुंडरीक देश। महाभारत काल में झारखंड को पुंडरीक देश के नाम से जाना जाता था। अगला जो सवाल है वो है, संख्या की दृष्टि से झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है संथाल, सी नंबर इसका सही उत्तर होगा। अगला जो सवाल है वो है, झारखंड क्षेत्र से लोकसभा की कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ए नंबर, यानी कि चौदह। अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला जो सवाल है, पाइका क्या है? इसका जो सही उत्तर होगा वो है ए नंबर, यानी कि पाइका एक नृत्य है। अगला जो सवाल है वो है, दामोदर घाटी परियोजना में कुल कितने बांध हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है डी नंबर, यानी कि आठ। टोटल बांधों की संख्या आठ है इस परियोजना में। अगला जो सवाल है वो है, झारखंड में किस झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है ए नंबर, यानी कि चतरा। दोस्तों इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे channel को ज़रूर Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास तुरंत आए। अगला जो सवाल है वो है, दामिन इकोप की कब घोषणा हुई? तो इसका जो सही उत्तर है वो है सी नंबर, यानी कि 1924 इसका सही उत्तर होगा। अगला जो सवाल की ओर चलते हैं। अगला जो सवाल है वो है, झारखंड विजन 2010 में कितने सूत्र हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है सत्ताईस। तो दोस्तों हम झारखंड एक्साइज जो कांस्टेबल है उसके लिए हम हर रोज़ झारखंड की या तो फिर क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं, तो आप हमारे channel को ज़रूर Subscribe कर लें। तो झारखंड राज्य में कितनी बृहद सिंचाई परियोजनाएं हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो है बी नंबर, यानी कि आठ परियोजनाएं हैं। अगला जो सवाल है वो है, झारखंड की अर्थव्यवस्था क्या का मुख्य आधार क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ए नंबर, कृषि। अगला जो सवाल है वो है, झारखंड राज्य में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है सी नंबर, यानी कि 2004। दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चंस के लिए आप हमारे channel को ज़रूर Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो की को देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों, thank you.